Welcome back students in another video of Chemistry with Shashank. I am again here with a new topic. ये टॉपिक बहुत ही वाइड है बट मैं इसको थोड़ा सा शॉर्ट टर्म में समझाऊंगा इसके बिट्स एंड बाइट्स, जिससे आपको एक क्लैरिटी मिले कि amines में हम लोग basicity क्यों पढ़ रहे हैं और basicity उनका जो मतलब इंपॉर्टेंस है, why do we need to know कि basic अमीन कितना है, क्योंकि उसकी उसकी बहुत सारी प्रॉपर्टीज जो अमीन की होती हैं वो उस पर डिपेंड होती हैं, और आइडेंटिफाई कैसे करना है कि कोई अमीन है वो कितना basic होगा, अगर कंपैरेटिव एनालिसिस करना है तो वहाँ पे हमें समझ में आता है। तो ये वाला क्वेश्चन जो है एंट्रेंस एग्जाम के पॉइंट से बहुत इंपॉर्टेंट बनता है। साथ साथ अगर आप यूनिवर्सिटी एग्जाम में पढ़ रहे हो तो यूनिवर्सिटी एग्जाम्स में भी ये आ, भी अगर मैं फार्मेसी की बात करूँ तो बी पी टू ज़ीरो जो टू सब्जेक्ट है आपका फार्मास्यूटिकल हो गए उसकी Unit 5 है, उसका टॉपिक बनता है। तो इसमें से श्योर शॉर्ट क्वेश्चन बनता है कि ये explain the basicity of amines या explain the effect of substituents on basicity of amines. तो आज की वीडियो में मैं जो substituents का तो इफेक्ट पढ़ेंगे, साथ साथ हम लोग कुछ और भी मैंने पैरामीटर्स बना के रखे हैं जो amines को जैसे भी उनकी basicity को इफेक्ट करते हैं वो सारे पैरामीटर्स को आज बिल्कुल शॉर्ट में समझेंगे, जिससे आपका टाइम भी ना वेस्ट हो और आपको क्लैरिटी मिल जाए कि amines की basicity किस पे डिपेंड करती है। इससे पहले हम लोग को जानना बहुत ज़रूरी है कि basicity का मतलब क्या होता है। अगर मैं सिंपल सी बात समझाऊँ आपको कि जो lone pair of electrons होते हैं आपके amines के ऊपर या नाइट्रोजन के ऊपर, वो उसकी basicity को या रिस्पॉन्सिबल होते हैं। That is lone pair of electrons on the nitrogen atom is responsible for the basic nature of amines. मतलब कि अगर किसी भी नाइट्रोजन है कोई भी, अगर उसके पास lone pair of electrons है या उसके पास एक्सेस ऑफ electrons है, वो उतना ही basic होगा। ये इतना समझना है आपको, क्योंकि वो electrons को क्या करने लगता है, वो डोनेट करके proton को एक्सेप्ट करके एक ammonium ion बनाता है, क्योंकि उसके पास इलेक्ट्रॉन होना बहुत ज़रूरी है। कोई भी नाइट्रोजन जिसके पास electrons हैं वो basic होगा एज़ कंपेयर टू कोई भी नाइट्रोजन जिसके पास इलेक्ट्रॉन नहीं है। तो electrons का प्रेजेंस आपकी basicity दिखाता है। जितने ज़्यादा electrons प्रेजेंट होते जाएंगे किसी भी नाइट्रोजन के ऊपर, उतना ही ज़्यादा वो basic बनता जाएगा। तो I hope आपको ये वाला पॉइंट बिल्कुल ही क्लियर हो गया होगा कि what I am talking about, कि यहाँ पर basicity का मतलब है the lone pair of electrons. मतलब आपको ये देखना है, अगर दो के बीच में कंपेयर करना है तो हमें देखना है किसके पास ज़्यादा इलेक्ट्रॉन है। जिसके पास ज़्यादा electrons रहेंगे, जिससे वो ज़्यादा नेगेटिव होगा, वो आपका आ, वो कहलाएगा basic बनेगा ज़्यादा एज़ कंपेयर टू उधर। जो चीज़ कोई और भी अगर ग्रुप्स हैं वो अगर किसी भी तरीके से उसको electrons के मतलब कि रखने में मदद कर रहे हैं या that are allowing कि to keep more number of electrons with nitrogen, जो नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन की प्रेजेंस को बढ़ा रहे हैं, वो वाले ग्रुप्स भी आपकी basicity of amines को बढ़ाएंगे। तो आज की वीडियो में हम लोग ये सब समझते हैं। तो फटाफट से विदाउट एनी डिले मैं क्या करता हूँ, I we will go through some of the factors, कौन कौन से factors हैं जो रिस्पॉन्सिबल होते हैं basicity of amines के लिए, तो वो चीज़ें आज देखते हैं। तो पहली चीज़ है हमारा आइए समझते हैं। First is effect of charge. Charge मैंने बताया था कि जितना नेगेटिव चार्ज होगा उतना ही हमारा अमीन basic होगा। तो पहले वाले में देखिए नाइट्रोजन के पास इलेक्ट्रॉन पेयर तो है बट कोई नेगेटिव चार्ज नहीं है। सेकंड वाले में नेगेटिव चार्ज आ गया और थर्ड वाले में दो नेगेटिव चार्ज हो गए। तो आप देखेंगे ये वाला आपका लीस्ट basic बन गया, ये वाला आपका मोस्ट basic बन गया। तो जितना ज़्यादा इलेक्ट्रॉन, जितने ज़्यादा नेगेटिव चार्ज, उतना ही basic हमारा अमीन होने वाला है। Basicity increases with increase negative charge. वहीं वाइस वर्सा हो जाएगा, अगर पॉजिटिव कोई चार्ज हो रहा होगा तो वो डिक्रीज हो जाएगी यहाँ पर। तो पहला चीज़ आपका इफेक्ट में basicity will decrease increase with the negative charge. जितना नेगेटिव कर दो नाइट्रोजन को उतनी आपकी basicity बढ़ती जा रही है। सेकेंड चीज़ है यहाँ पर है resonance stabilised amines are less basic. अब ये क्या कह रहा है, इसको मैं समझाता हूँ। वो ये कह रहा है कि देखिए हमारे पास ये लोन नाइट्रोजन के पास lone pair of electrons है। इस रेजोनेंस का मतलब है कि ये वाले electrons आपके मूव करके आ, क्या कहते हैं बेंजीन के साथ आपके डीलोकलाइजेशन हो जाएगा। तो जितने ज़्यादा डीलोकलाइजेशन होगा उतना ही electrons रोटेट करेंगे, घूमेंगे पूरे स्ट्रक्चर में। तो अब जितना स्ट्रक्चर में घूमेंगे उनका कहने का मतलब है नाइट्रोजन के पास उतना ही आपका नेगेटिव चार्ज है इलेक्ट्रॉन पेयर उतनी देर के लिए कम है, because वो डीलोकलाइज्ड हो गए ज़्यादा बड़े एरिया में। अब आप देखेंगे पूरा यहाँ पे डीलोकलाइज हो रहे हैं, यहाँ पे डीलोकलाइज्ड हो रहे हैं, तो इसका मतलब है कि नाइट्रोजन कम नेगेटिव है। तो जब कम नेगेटिव होता है तो मतलब क्या होता है, basic उसकी basicity कम हो जाती है। ठीक है, तो यहाँ पर दो बेंजीन रिंग थी तो लीस्ट basic हुआ। एनिलीन के पास एक रिंग है तो यहाँ पे भी डीलोकलाइजेशन होगा बट रिंग के अंदर होगा, इसकी वजह से इसे भी basic रहेगा बट लेस basic रहेगा as compare to cyclohexylamine. Cyclohexylamine में यहाँ पे कोई lone pair of electron या पाई बॉन्ड नहीं है डीलोकलाइजेशन के लिए, तो जो नाइट्रोजन का lone pair of electron है वो नाइट्रोजन तक ही सीमित रहेगा, जिसकी वजह से क्या होगा वो मोस्ट basic बनता चला जाएगा। मोस्ट basic को अगर हम लोग सेकंड टर्म में बताएं उनकी पी के वैल्यू जितनी ज़्यादा हाई किसी भी कंपाउंड की, बाई चांस आपको पी के वैल्यू दी हुई कि एक कंपाउंड है इसकी पी के वैल्यू इतनी है, सेकंड की इतनी है, तो कौन ज़्यादा basic होगा, जितनी ज़्यादा पी के वैल्यू उतनी ही ज़्यादा आपका basicity. तो और यहाँ पर हम देखेंगे कि अगर रेजोनेंस आ रहा है तो रेजोनेंस की वजह से स्टेबिलिटी बढ़ जाती है बट आपका basicity कम हो रही है, या आपकी आपकी basicity डिक्रीज हो जाएगी किसी भी अमीन की अगर वो बे रेजोनेंस में है, क्योंकि डीलोकलाइजेशन बढ़ने से वो आपका खत्म हो जाता है। तो यहाँ पे बात करो अगर नॉन कॉन्जुगेटेड अमीन होंगे वो ज़्यादा basic होंगे as compare to conjugated amines. ठीक है, तो कॉन्जुगेटेड amines आपके स्टेबलाइज तो हैं बट वो basic नहीं है। तो ये हमारा सेकेंड पॉइंट हो गया। थर्ड में इसी पॉइंट को मैंने एक्सप्लेन किया, अगर हमारा कोई अमीन नहीं है, सिंपल हमने फिनॉल की basicity के बारे में पूछ रहे हैं, तो यहाँ पर भी हम लोग का यही दिख रहा है, क्योंकि यहाँ पर हम लोग का जो एसिड है, phenol is a acidic compound, तो उसका जो बेस होगा that is phenoxide ion, उस पर डिपेंड कर रहा है। तो फिनॉक्साइड आयन भी सेम है, क्योंकि रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड हो गया तो basicity इसकी कम हो रही है, वीकर बेस है एज कंपेयर टू जो साइक्लो साइक्लोहेक्सेनॉल है, ठीक है, उसका जो होगा उसका जो बेस बनेगा तो वो आपका ज़्यादा basic रहेगा, because यहाँ पे डीलोकलाइजेशन नहीं हो रहा है, यहाँ पे पाई बॉन्ड नहीं है, इसलिए लो रेजोनेंस नहीं हो पाएगा। तो अगर किसी भी एसिड के कॉन्जुगेट बेस की बात करूँ मैं अगर, तो वहाँ पर भी आपको समझना है दैट कि रेजोनेंस नहीं होना चाहिए। रेजोनेंस आपकी basicity को डिक्रीज करता है, आपको ये याद रखना है रेजोनेंस के केस में।
अब आते हैं जो हमसे क्वेश्चन पूछा जाता है इफेक्ट ऑफ Substituents में, तो वो हम देखते हैं। तो वो ये कह रहा है कि इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप आपकी basicity को डिक्रीज करेंगे। तो वही वाली बात है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप का मतलब है वो नाइट्रोजन से electrons को अपनी तरफ खींचने की कोशिश करेंगे, तो मतलब नाइट्रोजन के ऊपर जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है, इलेक्ट्रॉन क्लाउड्स है, वो कम हो रहे हैं, नाइट्रोजन का नेगेटिव चार्ज कम हो रहा है। नाइट्रोजन का नेगेटिव चार्ज कम होना मतलब वहाँ पर आपकी basicity कम हो रही है, हमें ये चीज़ नहीं करनी है। तो यहाँ पर हमारे दो कंपाउंड है, ये ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है जिसकी वजह से नाइट्रोजन की lone pair को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने की कोशिश करेगा, ये लेस basic है एज कंपेयर टू पिपेरिडीन। यहाँ पर देखें क्लोरीन है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, तो वो क्या हो जाएगा, लेस basic है एज कंपेयर टू पिरिडीन। ठीक है, तो यहाँ पर आपका इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप basicity को डिक्रीज कर रहा है, और इसके अपोजिट की बात करूँ इलेक्ट्रॉन-डोनेटिंग ग्रुप, कोई alkyl groups वगैरह लगे हो तो वो सारी चीज़ें आपकी basicity को बढ़ाने वाले हैं। तो यहाँ पर इफेक्ट में आपको ये डालना है एग्जाम्पल में। अगर इसके अलावा भी आप और भी एग्जाम्पल देना चाहें, अगर आपको क्वेश्चन को अगर लॉन्ग आंसर में करना है तो जितने भी इफेक्ट्स हैं आप सारे इफेक्ट्स के एक एक करके पॉइंट वाइज बता सकते हैं, जैसे मैंने बताया विद डायग्राम्स। और हर जगह आप देखेंगे पी के ए की वैल्यू जितनी ज़्यादा वो कंपाउंड उतना ही ज़्यादा basic होता है आपका। नेक्स्ट में अपना है कि अब हमारे पास अगर ये जो नाइट्रोजन है वो अगर इसके बगल में कोई ऐसा कंपाउंड है जो कि पाई एक्सेप्टर है, ऐसा कोई एटम है जो पाई को, पाई बॉन्ड को एक्सेप्ट करता है, तो वो आपकी basicity को डिक्रीज करेगा। For example carbonyl compound, carbonyl में सी के ऊपर ऑक्सीजन लगा, ये ऑक्सीजन लगा हुआ है, तो ये जो ऑक्सीजन है वो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग है, तो इसकी वजह से ये इसके इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेगा, खींचने की वजह से ये आपका मूवमेंट होगा, तो थोड़ा सा मूवमेंट हो रहा है electrons का डीलोकलाइजेशन के, तो आपके नाइट्रोजन में फाइनली देखो आपके नाइट्रोजन में पॉजिटिव चार्ज आ गया। पॉजिटिव चार्ज मैंने बोला था नाइट्रोजन में अगर पॉजिटिव चार्ज है तो वो वीक बेस बनता है। नाइट्रोजन के ऊपर या तो lone pair of electron होने चाहिए या फिर नेगेटिव चार्ज होना चाहिए। वो पहला पॉइंट हमने पढ़ा था that negative charge will increase the basicity. अब हमने उसके इलेक्ट्रॉन को खींच लिया, ऑक्सीजन ने जो खींच लिया उसकी वजह से पॉजिटिव चार्ज आने से वो क्या हो गया आपका लेस basic हो गया। तो देयरफॉर अगर कोई हमारा नाइट्रोजन अगर इसके अगल बगल में कोई भी एटम ऐसा हो जो कि पाई एक्सेप्टर है, पाई एक्सेप्टर मतलब जो lone pair को अपनी तरफ एक्सेप्ट कर सकता है, पाई बॉन्ड को अपनी तरफ एक्सेप्ट कर सकता है, तो वो आपके कंपाउंड को लेस basic बनाएगा, basicity नाइट्रोजन की डिक्रीज हो जाएगी। इसी की वजह से क्वेश्चन पूछते हैं कि अमाइड्स और अमीन्स में कौन ज़्यादा basic है। तो ये हमारा अमीन है, ये हमारा अमाइड है। अमाइड के बगल में क्या है, हमारा कार्बोनाइल कंपाउंड है, हमने पढ़ा है, पाई बॉन्ड एक्सेप्टर है, तो ये इसके lone pair of electron को अपनी तरफ खींच लेगा, ये वाले electrons को अपनी तरफ खींच लेगा, जिसकी वजह से नाइट्रोजन हमारा पॉजिटिव बन जाएगा, तो वो हमारा लेस basic हो जाएगा। यहाँ पर हमारा कोई भी पाई बॉन्ड एक्सेप्टर अगल बगल में नहीं लगा हुआ है, तो नाइट्रोजन के lone pair of electron आप देखेंगे उसी के पास है, तो इस वजह से वो क्या है, ज़्यादा basic है। तो ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है कंपटीशन में कि अमाइड्स और अमीन्स में कौन ज़्यादा basic है, तो अमीन्स ज़्यादा basic है because of the presence of pi bond acceptor in amides next to the nitrogen that withdraws the electron from the nitrogen and make it positive as compared to make it less electronegative या make it less negative, जिसकी वजह से आपका वो कंपाउंड लेस basic हो जाता है।
नेक्स्ट इफेक्ट में हम लोग को पढ़ना है ये हाइब्रिडाइजेशन का। हाइब्रिडाइजेशन का मतलब, कहने का मतलब है कि एसपी है कि अगर हमारा नाइट्रोजन एसपी हाइब्रिडाइज्ड है तो वो हमारा लीस्ट basic जानता है, बनता है, और अगर हमारा sp3 है तो हमारा मोस्ट basic बनता है। तो अब अगर हमें तीन दो तीन अगर कंपेयर करना है तो हमें ये देखना है कि हमारा नाइट्रोजन कैसे है। अगर नाइट्रोजन यहाँ पे देखेंगे नॉन का ये अनसैचुरेटेड है पूरा, तो sp3 hybridised है नाइट्रोजन, तो ये मोस्ट basic बनेगा, और लीस्ट basic जो sp hybridised है, और sp2 medium basic बनेगा। तो और पी के वैल्यू से ये चीज़ हमने वैलिड प्रूव भी कर दी है that highest is the P K value of the sp3 hybridized nitrogen, that makes it most basic as compare to, uh, S P three, S P hybridized one. तो दिस इज ऑल अबाउट, ये कुछ Factors हैं जो हम लोग को क्या करते हैं, हमारे basicity of amines को डिटरमाइन करते हैं। तो मैंने बहुत ही इस शॉर्ट में जो वीडियो बनाया था ताकि आपको ये क्लैरिटी मिल सके और आपके मतलब कि पाँच मिनट के अंदर ही आपका ये वाला टॉपिक तैयार हो सके। इसका जो इलेबोरेटिव जो कंटेंट होगा वो मैं अपने डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो you can cover it from there और उसको अपनी लैंग्वेज में आप लिख सकते हैं। बाकी जो फिगर्स हैं इनको यहीं से आप नोट डाउन कर लीजिएगा, तो उससे क्या होगा कि आपको ये वाला क्वेश्चन पूरी तरीके से तैयार हो जाएगा। अब हम जब basicity of amines तैयार कर लेंगे, इसके बाद मैं नेक्स्ट टॉपिक जो होगा वो एसिडिटी ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड डालूंगा, जो कि इसके सिमिलर वे में ही बनाऊंगा मैं, ताकि आपको कंपेरेटिव एनालिसिस करने में ईजी रहे कि कंपैरिजन में क्या होगा। तो अगर आपका amines तैयार हो जाएगा तो एसिड्स उसके अपोजिट में हम तैयार कर ही लेंगे, क्योंकि they are both are contradictory to each other, उनके जो स्टेटमेंट्स बनते हैं। तो अभी basicity of amines में बस इतना ही, बस आपको इतना ही याद रखना है कि amines की basicity उसके इलेक्ट्रॉन पेयर की वजह से, नेगेटिव चार्ज की वजह से हो रही है। आप जितना ही नाइट्रोजन को इलेक्ट्रॉन रिच रखोगे, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को बढ़ा के रखोगे, उतना ही हमारा basic होगा अमीन, ये चीज़ है, ताकि वो proton को एक्सेप्ट कर सके और proton एक्सेप्टर बन सके। So this is all about in this video, और please do subscribe my channel अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, और मैं ऐसे ही अमेजिंग वीडियोस लेके आऊँगा ताकि आपका जो organic chemistry का डर है वो भी ख़त्म हो सके और आप कम से कम समय में organic chemistry को समझ सकें। तो now I will, now I will stop at this point. Till then take care, thank you.